हेलो फ्रेंड्स नमस्कार जैशी कृष्ण आज हम बात करेंगे अधिक मास के शुक्ल पक्ष में पढ़ने वाली एकादशी के बारे में वेसे तो मित्रो प्रतेक वर्ष 24 एकादशी होती हैं लेकिन अधिक मास या मल मास को हम जोड़ दें तो कुल मिलाकर 26 एकादशी होती हैं अधिक मास अनेक पुन्यों को देने वाला मास माना गया है और हर तीन साल में एक बार आता है इस महिने को मल मास या पुर्षत मास भी कहा जाता है ये पूरा महिना मित्रो पून रुप से विश्ण बगवान को समर्पित है इस वर्ष अधिक मास 18 सितंबर से शुरू होकर 16 अक्टूबर तक रहेगा ऐसा माना जाता है कि ये महिना अनेक पुन्यों को देने वाला होता है इस महिने में शुक्ल पक्ष में यानि 27 सितंबर रविवार को पढ़ने वाले पद्मिनी एकादशी या कमला एकादशी के वरत को बहुत ही प्रभावशाली माना गया है क्योंकि यह वरत अधिक मास में किया जाता है और इसलिए इससे मिलने वाला जो फल है वो भी बहुत अधिक होता है यह महिना भगवान विश्णू की आराधना का महिना माना गया है पदमनी एकादशी की कथा की अगर बात करें मित्रों तो पुराणों में ऐसा कहा गया है कि त्रेता युग में कृतिवीरी नामग एक राजा था जिसकी सो रानिया थी लेकिन किसी की भी संतान नहीं थी और उस समय माता अनुस्यवा के कहने पर राजा रानी दोनों शुक्ल पक्षी एकादशी का विधी पुर्वक और बड़ी हे शद्धा के साथ उन्होंने वरत किया और इसके बाद उनकी इच्छा पुरी हुई और उन्हें पूत्त के प्राप्ती हुई और अब बात करते हैं कि विष्णु भगवान को हमें क्या भोग लगाना चाहिए तो ऐसा माना जाता है कि अधिक मास में भगवान विष्णु को खीर, पिले फल या पिले रंकी मिठाय का भोग लगाना चाहिए साथ ही साथ तुल्सी के सामने गाय के शुद्ध गी से दीपक करना चाहिए और तुल्सी को प्रणाम करना चाहिए पुराने कत्थाओं के अनुसार भगवान विष्णु का वास पीपल की पेड में माना गया है और इस दिन पीपल को मीठा जल जरूर जडाना चाहिए अधिक मास के दोरान अगर हम कुछ ना भी कर सके तो भगवान विश्णों को प्रसन करने के लिए अधिक मास में मंदिर जाकर हम अपनी कमाई की कुछ हिस्से का दान अवश्य हमें करना चाहिए या फिर यथा शक्ति हम अनदान कर सकते हैं एकादर्शी के दिन अगर हम खाने की मित्रो बात करें तो इस दिन दूद, दही और फल का सेवन करना चाहिए ऐसी माननेता है कि इस दिन चाहे हम व्रत ना भी कर रहे हूं तो भी हमें चावल खाने की मनाई होती है तो हम कोशिश करें कि उस दिन हम चावल ना खाए और पूर तरह से व्रत करें तो मित्रो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा आपको अच्छा लगा तो लाइक करें शेर करें सब्स्राइब करें धन्यवाद जैशी कृष्णा